नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने YouTube channel astrologer Jaybaba में। आज हम आप लोगों को जानकारी देंगे पितृदोष की। पितृदोष का मतलब ही बन गया है जिंदगी एक श्राप। पितृदोष एक श्राप की तरह आपके जीवन में कार्य करेगा और तमाम खुशियां आपकी खत्म कर देगा, धीरे धीरे तबाह करके जिंदगी रख देता है। इस वीडियो पर अंत तक बने रहना ताकि हमारी बात को आप पूरी तरह समझ सकें। मैं इस वीडियो में आप लोगों को पितृदोष निवारण के बारे में बड़ा सटीक उपाय बताऊंगा। ज्योतिष से संबंधित किसी भी प्रकार की आपको जानकारी चाहिए या रत्न रुद्राक्ष खरीदना चाहते हैं तो हमारे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। पितृदोष अधिकतर लोगों की कुंडली में होता है और ये सभी दोषों का बाप है, क्योंकि पितृदोष जब भी एक्टिव होता है तो पूरे परिवार को निगलने लगता है। घर में पैसे आने का परमानेंट सोर्स ही बंद हो जाता है। और पितृदोष ज़्यादातर कुंडलियों में पाए जा रहे हैं क्योंकि यह सात पीढ़ी तक चलता है। सात पीढ़ी पहले किसी भी पूर्वज का अगर विधि विधान से तर्पण नहीं हुआ है, पिंडदान नहीं हुआ है, क्रियाकर्म नहीं हुआ है, तो पितृदोष का दौर चालू होता है और कुल में जन्म लेने वाले लगभग सत्तर परसेंट बच्चों में पितृदोष पाया जाता है। और जब पितृदोष एक्टिव रहता है तो घर में बच्चों की शादियां ही नहीं हो पाती हैं या लोगों को संतान उत्पत्ति नहीं होने देता है। कई बार संतान होकर दुनिया से वापस जल्दी चली जाती है या संतान होते हुए भी उनके व्यवहार की वजह से नहीं के बराबर ही मान के चलिए। ऐसे औलाद माता-पिता के दुश्मन होते हैं और माँ-बाप का मान सम्मान और इज्जत को मिट्टी में मिला देते हैं। पितृदोष में इंसान कुछ भी कर लेने के बावजूद लगातार कर्ज में दबते ही चला जाता है और उसका कामकाज छोटा होते जाता है। घर में रोज लड़ाई झगड़े होते हैं, गलत और गंदी आदतों के साथ नशे की तरफ ढकेलता है, जुआ की तरफ ढकेलता है पितृदोष। कुंडली में पितृदोष है तो कोई कितनी भी तेज गति से क्यों न आगे बढ़ जाए, लेकिन एक दिन पितृदोष उसकी टांग पकड़कर खींचकर उसे नीचे जमीन पर वापस पटक कर जरूर दिखाता है। और तमाम लोग जो दशकों से जीवन में संघर्ष कर रहे हैं वे सब पितृदोष के ही शिकार होते हैं। यदि कुंडली का बारीकी से विश्लेषण करके और इसका उचित तरीके से उचित समय पर निवारण कर लिया जाए तो इस महादोष महापाप से बचा जा सकता है। जीवन में वापस से खुशियां और समृद्धि सब चालू हो सकती है। नौकरी, व्यापार, धंधे जो ठप पड़े हैं वो वापस से सुचारू रूप से चालू हो सकते हैं।
और पितृदोष के ऐसे कई उपाय बताए गए हैं शास्त्रों में, लेकिन जिस तरह से पितृदोष के उपाय बताए गए हैं, या तो व्यक्ति आर्थिक मजबूरी बस उतना बड़ा उपाय कर नहीं पाता है और पूजा पाठ इतनी इसमें करनी होती है कि किसी के पास समय नहीं होता है कि वो इतनी ज़्यादा पूजा पाठ कर सके। तो पितृदोष के उपाय के लिए यदि आप pitridosh ka stone धारण करें, serpentine stone इसका सबसे बेहतर उपाय और सबसे बेहतर विकल्प होता है। serpentine stone को यदि आप धारण कर रहे हैं तो पितृदोष में बहुत ज़्यादा आपको राहत मिलेगी। और इसके साथ साथ पितृदोष के लिए आप अपने से बड़े जो भी घर के बुजुर्ग हैं या अपने कुल खानदान के बुजुर्ग हैं, उनसे जब मिलिए तो उनका पैर छू करके आप प्रणाम करिए। और पितृदोष का निवारण एक सबसे बड़ा अचूक उपाय होता है पीतल के लोटे में जल, कच्चा दूध, काला तिल, अक्षत, लाल फूल, लाल रोली और उसमें थोड़ा सा शक्कर डाल करके, यह पीतल के ही लोटे में करना है या स्टील का लोटा इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि तांबे के लोटे में यदि आप शक्कर और दूध डालते हैं तो जहर माना जाता है। तो इसका एक मिश्रण बना करके दक्षिण तरफ मुंह करके घुटने के बल बैठ करके अपने पितरों को नियमित रूप से अगर आप जल अर्पित कर रहे हैं तो उससे भी आपको पितृदोष में बड़ी राहत मिलेगी। इसके साथ साथ हर अमावस्या को अपने लंबाई के बराबर काला धागा एक नारियल में लपेट करके और बहते जल में प्रवाहित करिए और अपने पितरों से क्षमा याचना करिए। तो दोस्तों, और भी बहुत सारे उपाय हैं। यदि आपको कुंडली विश्लेषण करवा करके बारीकी से इसके उपाय के बारे में जानकारी चाहिए तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं, आपकी पूरी सहायता की जाएगी और इस महादोष का निवारण उचित तरीके से किया जाएगा। आपको अनायास का व्यर्थ का खर्च नहीं करना होगा। इसी के साथ वीडियो समाप्त कर रहा हूँ। वीडियो को एक लाइक एक कमेंट जरूर करना। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद।